हेलो यूज़र, आज हम जानेंगे मार्ग ERP software में परचेज बिल को कैसे मॉडिफाई किया जाता है। इसके लिए हम सबसे पहले ट्रांजैक्शन में जाएंगे, उसके बाद में परचेज में जाएंगे और उसके बाद मॉडिफाई बिल पे एंटर मारेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर मॉडिफाई बिल पे एंटर मारते हैं, आपके सामने मॉडिफाई की विंडो खुल जाती है और उसके बाद सबसे पहला जो ऑप्शन आता है कस्टम, मतलब कि यहाँ पर आप अपने हिसाब से डेट को कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए कि मुझे जो है बिल जो भी कस्टमाइजेशन या जो भी मॉडिफाई करना है वो यहाँ पर पर्टिकुलर एक डेट के हिसाब से करना है। जैसे तेरह ग्यारह दो हज़ार बाईस से लेके चौदह ग्यारह दो हज़ार बाईस तक के ही मुझे बिल देखने हैं, तो आप यहाँ पर डेट मेंशन करेंगे और एंड तक इंटर मारेंगे तो आपके सामने पर्टिकुलर उस ही डेट के परचेज बिल शो होंगे। अगर आप चाहते हैं कि इस फाइनेंशियल ईयर्स के अंदर में जितने भी परचेज बिल मैंने बनाए हैं वो सारे के सारे परचेज बिल मुझे शो करने हैं, तो यहाँ पर आप अपने कीबोर्ड से एक बार ए प्रेस करेंगे। ए प्रेस करने से यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आएगा ऑल टाइम। ऑल टाइम का मतलब इस फाइनेंशियल ईयर्स के अंदर में आपने जितने भी परचेज बिल बनाए हैं वो सारे के सारे परचेज बिल आपकी स्क्रीन पे शो हो जाएंगे। उसके बाद में आप अगेन एंटर मारेंगे, एंटर मारेंगे और एंड तक एंटर मारेंगे। जैसे ही आप एंड तक एंटर मारते हैं, आपके सामने जहां से आपने बिल शुरू परचेज बिल बनाए थे उस टोटल परचेज बिल आपकी स्क्रीन की यहाँ पर शो हो जाएंगे। उसके बाद जो भी परचेज बिल आपको मॉडिफाई करना है उस परचेज बिल के ऊपर में एक बार एंटर मारेंगे। उसके बाद में आप देखेंगे कि यहाँ पर जिस परचेज बिल के आपने ऊपर एंटर मारा था उसकी डिटेल आपके यहाँ पर शो कर जाएगी। उसके बाद में अगर आप चाहते हैं कि इस परचेज बिल को मॉडिफाई करना है तो नीचे दिए गए मॉडिफाई वाले ऑप्शन पे आप एंटर मारेंगे तो देखेंगे आप इस बिल के अंदर में एंटर कर गए। उसके बाद में आप चाहे तो इस बिल के अंदर में जो चेंजेस करना चाहे वो कर सकते हैं। यहाँ पर आप प्रोडक्ट के रिलेटेड अगर आप मॉडिफिकेशन चाहते हैं तो प्रोडक्ट के ऊपर में एंटर मारेंगे। आप चाहे तो यहाँ से क्वांटिटी को सुधार सकते हैं या फिर आप चाहे तो यहाँ पर परचेज रेट जो भी आपका रेट है उसको रेट को सुधार सकते हैं, आप डिस्काउंट को सुधार सकते हैं। अगेन जो भी आपको मॉडिफिकेशन करनी है आप यहाँ से इसके ऊपर में एंटर मारेंगे और यहाँ से वो मॉडिफिकेशन कर लेंगे। उसके बाद जब आपका मॉडिफिकेशन कंप्लीट हो जाए उसके बाद में इस बिल को सेव करने की बात आती है। तो इस बिल को सेव करने के लिए आप अपने कीबोर्ड से एक बार या तो एंड की दबाएंगे या फिर नीचे दिए गए सेव बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अगेन आप एक एंटर मारेंगे, इस पे नो पे एंटर मारेंगे, सेव करेंगे, एंटर, एंटर और एंटर। जैसे ही आप एंटर करते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी सामने जो भी आपने चेंजेस करा था परचेज बिल के अंदर में वो परचेज बिल कंप्लीटली मॉडिफिकेशन हो चुका है। तो देखा आपने मार्ग ERP software में परचेज मॉडिफिकेशन कितनी आसान है। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेगा, हमारी वीडियोस को लाइक करेगा। Thank you.